हे नमस्कार दोस्तों, तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं Fire boltt tank smartwatch. ये वॉच जो है मेरे पास काफ़ी टाइम से आया हुआ है, लेकिन मैंने इसका जो वीडियो अपलोड नहीं किया था क्योंकि मैं जो है थोड़ा सा दूसरे काम में बिजी था। आपने देखा होगा काफ़ी सारे वीडियोस जो है लेट आ रहे हैं चैनल पर, बट आपसे जो है मैं यहाँ पर रेगुलरली वीडियोस अपलोड करने का ट्राई करूँगा। तो अगर आप जो है हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जो है जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए हम यहाँ पर जो है Fire boltt tank smartwatch के बारे में बात करते हैं। तो आपको यहाँ पर जो है कुछ इस टाइप का बॉक्स देखने को मिल जाता है। तो अब इसलिए यहाँ पर बॉक्स पर स्मार्ट वॉच का नाम और इसके कुछ हाईलाइटेड फीचर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। और इसका जो एमआरपी है जो इन्होंने यहाँ पर बॉक्स पर मेंशन किया है वो यहाँ पर ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है, लेकिन इसका लॉन्च प्राइस यहाँ पर 2000 रुपए था, लेकिन अभी जो है थोड़ा सा प्राइस इंक्रीज होकर यहाँ पर जो है 3000 रुपए हो चुका है इसका प्राइस। तो आज के वीडियो में हम जो है इस वॉच को 3000 रुपए के हिसाब से जज करेंगे और देखेंगे कि क्या ये वॉच लेने लायक है भी या फिर नहीं। तो यहाँ पर बॉक्स ओपन करते आपको यहाँ पर जो यूजर मैनुअल और स्मार्ट वॉच देखने को मिल जाता है बॉक्स में। ओवरऑल बॉक्स कंटेंट के बारे में बात करें तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो एक यूजर मैनुअल दिया गया है जिसे आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो एक वारंटी कार्ड मिल जाता है जिसकी मदद से यहाँ पर आप जो है वारंटी के लिए रजिस्टर कर पाओगे। और हमेशा की तरह यहाँ पर जो कुछ एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन कार्ड मिल जाता है जैसे कि गाना सब्सक्रिप्शन वगैरह, और एक चार्जिंग केबल भी दिया गया है जिसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है। और लास्ट में अगर मैं यहाँ पर स्मार्ट वॉच के बारे में बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर जो डिस्प्ले के ऊपर का स्टिकर है उसे हम हटा देते हैं और वॉच को सबसे पहले ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्मार्ट वॉच जो है ऑन हो चुका है, तो इसके ऐप से भी हम इसे जो है कनेक्ट कर लेते हैं। तो फायरबोल्ट के सभी वॉच यहाँ पर जो है दाफिट नाम के ऐप से कनेक्ट होते हैं, जिससे यहाँ पर आप जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो ऐप को ओपन करते ही यहाँ पर आप जो है ऐड डिवाइस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो है वॉच का नाम शो कर देगा। तो सिंपल यहाँ पर आप जो है वॉच को मोबाइल से जो है कनेक्ट कर लेना। तो चलिए अब यहाँ पर जो है वॉच के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले हम जो इसके डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है कुछ इस टाइप का डिजाइन दिया, ज्यादा चेंजेस नहीं है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर जो है इसका रगेड लुक देने का ट्राई किया इन्होंने। तो दिखने में वॉच काफी सही दिखता है। और इसका जो थिकनेस है ना वो भी मुझे काफी कम लगा, हालांकि ये जो कॉलिंग वॉच है फिर भी उतना मोटा नहीं है इसका डायल। और इसका जो डायल साइज है ना वो भी उतना बड़ा नहीं है, थिन हैंड्स पे भी काफी सही लगता है स्मार्ट वॉच। बाकी मीडियम और लार्ज हैंड्स पे भी जो है काफी अच्छा लगेगा। और अगर हम जो इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो वॉच में आपको यहाँ पर जो है पूरा प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलता है, लेकिन जो प्लास्टिक की क्वालिटी है ना वो काफी सही है, काफी हार्ड क्वालिटी का प्लास्टिक जो यहाँ पर यूज किया है इन्होंने। तो बिल्ड क्वालिटी तो काफी अच्छा है स्मार्ट वॉच का। बाकी अगर हम जो इसके स्ट्रैप के बारे में बात करें तो इस वॉच में जो यहाँ पर 22 mm के स्ट्रैप का यूज किया गया है, लेकिन स्ट्रैप की जो क्वालिटी है ना वो मुझे उतनी कुछ खास नहीं लगी, काफी डिसेंट क्वालिटी का स्ट्रैप मिलता है आपको इसमें। और इस वॉच का जो वेट है ना अराउंड 42 ग्राम्स के आसपास है, तो उतना हेवी भी नहीं है स्मार्ट वॉच। बाकी साइड में आपको दो फिजिकल बटन मिल जाते हैं, एक राउंड वाला बटन मिलता है और एक फ्लैट बटन मिल जाता है। जो ऊपर वाला बटन है उससे यहाँ पर आप जो है डिस्प्ले को ऑन ऑफ कर सकते हो, और ये जो एक रोटेटिंग बटन है तो इससे यहाँ पर आप वॉच फेस या फिर मेनू में स्क्रॉल वगैरह कर पाओगे। और जो नीचे वाला बटन है वो यहाँ पर जो स्पोर्ट्स मोड के लिए एक शॉर्टकट बटन है। और पीछे की तरफ आपको यहाँ पर जो है सभी सेंसर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, फायरबोल्ट की ब्रांडिंग वगैरह दी गई है। और इसमें आपको यहाँ पर जो है डी अटैचेबल स्ट्रैप मिलता है, तो फ्यूचर में अगर आपको स्ट्रैप वगैरह चेंज करना है तो आप कर पाओगे इजीली। और यहाँ पर एक साइड पर आपको जो इसका माइक मिल जाता है और दूसरे साइड पर जो स्पीकर दिया गया है, क्योंकि ये जो एक calling smartwatch है। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर डिस्प्ले के बारे में बात करें तो बेजल्स आपको जो है काफी ज्यादा कम देखने को मिलते हैं। ऊपर की तरफ जो एक डायल दिया गया है उसके अंदर का जितना भी पार्ट है ना ऑलमोस्ट डिस्प्ले ही है वो। और अगर मैं यहाँ पर जो है डिस्प्ले के स्पेक्स की बात कर ले तो इस वॉच में आपको यहाँ पर जो है वन पॉइंट 85 इंच का जो एक एचडी डिस्प्ले दिया गया है, जिसमें two forty into two eighty pixel का रेजोल्यूशन मिलता है। और मुझे पर्सनली डिस्प्ले इसका ठीक ही लगा, मतलब कलर्स वगैरह तो काफी सही और काफी डार्क देखने को मिल जाते हैं आपको डिस्प्ले पर। और जो वॉच का टच रिस्पॉन्स और यूआई है ना वो भी काफी सही है। वॉच जो यहाँ पर काफी स्मूथली वर्क करता है, लैग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलता वॉच को यूज करते टाइम। लेकिन ब्राइटनेस के मामले में जो मुझे थोड़ा सा इसका जो ब्राइटनेस है ना कम लगा। आउटडोर में जो है डायरेक्ट सनलाइट में जाओगे तो उतना क्लियरली विजिबल नहीं हो पाता है डिस्प्ले। बाकी इसका रेस टू एक फीचर जो है काफी बढ़िया से वर्क करता है। डिस्प्ले यहाँ पर जो है काफी इंस्टेंटली ऑन हो जाता है। और इसमें आपको यहाँ पर जो है स्क्रीन ऑफ टाइम को मैनुअली सेट करने का ऑप्शन दिया गया है, तो मैक्सिमम यहाँ पर आप जो है थर्टी सेकंड तक डिस्प्ले को ऑन रख सकते हो कंटिन्यूसली। और इसमें आपको यहाँ पर जो है चार डिफरेंट टाइप के जो है मेन्यू स्टाइल मिल जाता है, तो डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू स्टाइल आप इसमें यूज कर सकते हो अपने हिसाब से। और वॉच में इनबिल्ट आपको यहाँ पर जो है पांच से छह वॉच फेसेस मिल जाते हैं। बाकी दाफिट ऐप में आपको यहाँ पर जो है फिफ्टी प्लस वॉच फेस के ऑप्शन मिल जाएंगे। और इसमें आपको यहाँ पर जो है पर्सनल वॉच फेस का भी ऑप्शन मिलता है, मतलब खुद के फोटोज वगैरह भी लगा सकते हो वॉच फेस की तरह इसमें। और बात करें तो इस वॉच में आपको यहाँ पर जो है one twenty three sports mode दिए गए हैं एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए। और ये वाला जो स्मार्ट वॉच है वो यहाँ पर I P sixty seven water resistant है, तो स्विमिंग वगैरह के लिए यूज नहीं कर पाओगे, बाकी पानी वगैरह गिरता है वॉच पर तो चलेगा। और अगर मैं यहाँ पर जो स्पोर्ट्स मोड के एक्यूरेसी के बारे में बात करें तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो है एक सौ दस स्टेप्स जो है चलकर आया था, तो वॉच ने यहाँ पर जो है एक सौ सत्रह स्टेप्स को ही काउंट किया। और उसके बाद जो मैं यहाँ पर टू हंड्रेड स्टेप्स चलकर आया तो वॉच ने यहाँ पर जो है टू हंड्रेड सिक्स स्टेप्स को काउंट किया। तो स्पोर्ट्स मोड की एक्यूरेसी तो अच्छी है वॉच में। और हार्ट रेट मॉनिटर के बारे में बात करें तो ऑक्सीमीटर में यहाँ पर जो है एक सौ सात के आसपास शो कर रहा था एच आर का रीडिंग। और वॉच में पहले तो यहाँ पर जो है नाइन्टी सिक्स शो किया, लेकिन धीरे धीरे इंक्रीज होते होते वॉच में भी जो यहाँ पर जो है एक सौ चार के आसपास आ चुका था। और एस पी ओ टू मॉनिटर के बारे में बात करें तो ऑक्सीमीटर में जो यहाँ पर नाइन्टी नाइन के आसपास शो कर रहा था और वॉच में यहाँ पर जो है नाइन्टी नाइन और नाइन्टी एट के आसपास शो कर रहा था। और इसके सेंसर्स वगैरह यहाँ पर जो है नीचे रखने पर वर्क नहीं करते, फिर भी ये सिर्फ एक स्मार्ट वॉच है, कोई मेडिकल डिवाइस नहीं है। तो इसमें जो भी रीडिंग आता है ना बस आपके एक आइडिया के लिए है। और बात करें तो इसमें आपको यहाँ पर जो है स्ट्रेस मॉनिटर और बीपी मॉनिटर भी मिलता है, जो कि काफी बढ़िया से वर्क करता है, लेकिन बोल नहीं सकते कितना एक्यूरेट ही है। और कॉलिंग फीचर को यूज करने के लिए जैसे यहाँ पर आप जो है वॉच को इसके ऐप से कनेक्ट करोगे तो ऊपर की तरफ आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि वॉच को यहाँ पर जो है कॉलिंग के लिए कनेक्ट कर लीजिए बोल के। तो सिंपली अगर आप यहाँ पर जो है पेयर एंड कनेक्ट पर क्लिक करोगे तो वॉच यहाँ पर जो है कॉलिंग के लिए रेडी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर वॉच में आपको जो है कॉल हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है। डायल पैड पे दिया गया तो डायरेक्ट नंबर डायल करके भी किसी को भी कॉल वगैरह कर सकते हो आप डायरेक्टली वॉच से ही। और इसमें आपको यहाँ पर जो है कॉन्टैक्ट का भी ऑप्शन मिलता है, तो मैक्सिमम यहाँ पर आप जो है आठ कॉन्टैक्ट सेव करके रख सकते हो वॉच में इसके ऐप को यूज करके। और इस वॉच में आपको यहाँ पर जो है वॉच को म्यूट करने का भी ऑप्शन दिया गया है। सेटिंग में आके यहाँ पर आप जो है वाइब्रेशन वाले ऑप्शन में आओगे तो यहाँ पर आप जो है वॉच को वाइब्रेशन पर रख सकते हो, म्यूट पर रख सकते हो या फिर रिंग पर रख सकते हो अपने हिसाब से। और वॉच के माइक का और स्पीकर का क्वालिटी जो है काफी सही है, मतलब कॉलिंग के लिए इनफ है। तो कॉलिंग पर्पस के लिए डेफिनेटली वॉच को आप यूज कर सकते हो। और इसमें आपको यहाँ पर जो है वॉइस असिस्टेंट का भी फीचर मिलता है, तो वॉच से बेसिकली यहाँ पर आप जो है कमांड्स वगैरह दे सकते हो। और इसमें आपको यहाँ पर जो है ई कार्ड्स का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि आजकल काफी ज्यादा वॉचेस में मिल रहा है। तो उसके लिए सिंपली यहाँ पर आप जो है किसी भी क्यूआर कोड का स्क्रीनशॉट ले लेना सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पर जो है दाफिट ऐप ओपन करोगे तो नीचे की तरफ आपको यहाँ पर जो ई कार्ड्स का ऑप्शन मिलेगा।
तो उसमें आके सिंपल वो क्यूआर कोड यहाँ पर आप जो है अपलोड कर देना, तो वॉच में जो है वो क्यूआर कोड आ जाएगा। जैसे कि मैंने अपने Instagram का क्यूआर कोड यहाँ पर जो है वॉच में सेट किया हुआ है। तो जैसे यहाँ पर आप जो है वॉच में है सो क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो यहाँ पर आप अपने पेमेंट का रखा होगा तो पेमेंट वगैरह कर सकते हो। मैंने Instagram का रखा है इसलिए यहाँ पर जो Instagram पर आ चुका है क्यूआर कोड को स्कैन करते ही। तो इस फीचर को भी यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा फीचर है ये भी। और भी कुछ बेसिक से फीचर मिलते हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो इसमें आपको यहाँ पर जो है स्लीप मॉनिटर का ऑप्शन मिल जाता है, वेदर अपडेट वगैरह भी यहाँ पर आप जो है वॉच में चेक कर पाओगे, कैमरा और म्यूजिक को आप वॉच से कंट्रोल कर सकते हो, गाइडेड ब्रीदिंग का ऑप्शन मिल जाता है, टाइमर का ऑप्शन दिया गया है, स्टॉप वॉच का ऑप्शन मिल जाता है और इसमें आपको अलार्म का भी फीचर दिया गया है। और अलार्म यहाँ पर आप जो है डायरेक्टली वॉच से सेट कर सकते हो, बार बार जो इसके ऐप को यूज़ करने की जरूरत नहीं है अलार्म सेट करने के लिए। और बात करें तो फीमेल साइकिल ट्रैकर का ऑप्शन मिल जाता है, flash light, find my phone का ऑप्शन भी आपको इसमें दिया गया है। तीन डिफरेंट गेम मिल जाता है तो टाइम पास वगैरह के लिए इसमें आप जो है गेम्स वगैरह प्ले कर सकते हो। इवन आपको इसमें जो है कैलकुलेटर भी मिलता है, तो छोटे मोटे कैलकुलेशन वगैरह के लिए भी आप यहाँ पर वॉच को यूज़ कर सकते हो। और सेटिंग में आके यहाँ पर आप जो है डिस्प्ले से रिलेटेड सेटिंग कर सकते हो, वाइब्रेशन को कंट्रोल कर सकते हो। सिस्टम में आके यहाँ पर आप जो है पावर ऑफ और रीसेट वगैरह कर सकते हो वॉच को। और अगर मैं यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन के बारे में बात करें तो नोटिफिकेशन वगैरह भी जो है काफी बढ़िया से आ रहे थे, चार से पांच लाइन तक का मैसेज आप पढ़ सकते हो वॉच में ही। और ये जो calling smartwatch है तो इसमें आपको कॉल नोटिफिकेशन वगैरह भी मिल जाते हैं। बेसिकली यहाँ पर आप जो है वॉच से कॉल को एक्सेप्ट कर सकते हो या फिर कॉल को कट कर सकते हो। और अगर हम जो इसके बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो बैटरी लाइफ भी जो है मुझे काफी सही लगा, इसका मतलब चार से पाँच दिन तक चल जाएगा काफी ज्यादा नॉर्मल यूज पर। लेकिन अगर आप यहाँ पर जो है कॉलिंग वाला फीचर ज्यादा यूज करोगे, नोटिफिकेशन के लिए जो हमेशा मोबाइल से कनेक्ट रखोगे वॉच को, तो एक से दो दिन तक का जो है बैटरी लाइफ आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इससे। और लास्ट में अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो करंटली ये वाला जो स्मार्ट वॉच है यहाँ पर दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए मिल रहा है और इसका लिंक भी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो अगर आपको एक बार चेकआउट करना है तो आप कर सकते हो। तो ओवरऑल अगर हम स्मार्ट वॉच के बारे में बात करें तो मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा, काफी डिसेंट सा स्मार्ट वॉच है। सबसे बड़ा इशू इसमें मुझे लगा कि कनेक्टिविटी काफी बेकार है इसकी। मतलब दो मैंने फोन में चेक किया था, पहले मेरे पर्सनल फोन में जो मैंने चेक किया था तो बिल्कुल भी वॉच का नाम शो ही नहीं कर रहा था ऐप में। तो मैंने उसके बाद जो और एक फोन में चेक किया तो उसमें भी यहाँ पर जो है वॉच का नाम शो नहीं कर रहा है, दूसरे वॉचेस का नाम शो कर रहा है लेकिन इस वॉच का नाम शो ही नहीं कर रहा था ऐप में। तो उसके बाद जो है मैंने और एक दूसरे फोन में ट्राई किया तो उसमें जो यहाँ पर इसका नाम शो कर रहा था। तो ये जो है मुझे इसका काफी बड़ा इशू लगा कि मेरे फोन से जो है कनेक्ट ही नहीं हो रहा था, मतलब दो फोन में जो है वॉच का नाम ही शो नहीं कर रहा था ऐप में। तो अगर आपके पास भी ये वॉच है तो मुझे एक बार नीचे कमेंट करके बताना कि आपको भी जो ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है या फिर नहीं। तो तीन हजार रुपए के हिसाब से तो मुझे काफी डिसेंट लगा स्मार्ट वॉच। ये वॉच अभी भी जो यहाँ पर दो हजार रुपए मिलता तो अच्छा रहता, बट अभी जो इसका प्राइस तीन हजार रुपए हो गया है और तीन हजार रुपए के हिसाब से मेरे हिसाब से तो उतना वर्थ नहीं है ये वॉच। तो बस यही था दोस्तों आज का वीडियो। आई होप कि आपको जो आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक जरूर से कर देना।